ओम नमः शिवाय, सभी भक्तों को जय श्री राम। छह करोड़ की छह बातें, जी हाँ, छह करोड़ की छह बातें एक संत ने एक राजा को बताई थी और वह एक बात एक करोड़ से भी ऊपर की कीमत के मायने रखती है। आज वे बातें मैं आपको बता रहा हूं, आप ध्यान से सुने। आपके प्रतिदिन जीवन, जो आप जीवन जी रहे हैं, इससे संबंधित वे बातें हैं। यदि आपने इनको धारण कर लिया तो निसंदेह आप अपने जीवन की ऊंचाइयों को आप छूने से बिल्कुल भी नहीं चूक पाएंगे। आप जो चाहोगे वो कर पाओगे, जैसा चाहोगे वैसा आप चल पाओगे, जिस भी इच्छा को चाहोगे वह इच्छा भी पूरी होगी। लेकिन ये छह बातें ऐसी होती हैं जिनकी कीमत बहुत ज्यादा है। एक संत ने एक राजा को ये बातें बताई थी, तो छोटी सी कथा है, ध्यान से सुने। एक राजा थे, चक्रवर्ती राजा। वो अक्सर अपने नगर में सुबह के समय भ्रमण करने निकलते, वेश बदलते और भ्रमण करने निकलते। और जब भ्रमण करते निकलते तो वो इसलिए निकला करते थे ताकि लोगों को मैं आहार व्यवहार देख लूं कि भाई किस तरह पब्लिक रह रही है, किस तरह समाज रह रहा है, उनको कोई दुख दर्द तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है। तो सुबह वो सुबह ब्रह्म मुहूर्त में वेश बदलते और बाहर टहलने निकल जाते। क्योंकि पहले आज के समय तो लोग बहुत लेट उठते हैं, लेकिन पहले समय में लोग चार बजे चार पाई छोड़ देते थे और सभी अपने काम धंधे के लिए निकल जाते थे। तो राजा वेश बदल कर बाहर नगर में भ्रमण करते। तो भ्रमण करते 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 उन्हें एक दिन एक संत मिले और जब वो संत मिले तो संत को मिलकर राजा बड़े प्रसन्न हुए। तो संत ने राजा से कहा कि राजन, मैं अपनी छह बातों को तुम्हें बेचना चाहता हूं और वो छह बातें छह करोड़ रुपए की हैं। उस समय करोड़ रुपए तो मैं आज के टाइम में आपको बताऊं, उस समय करोड़ रुपए की कोई वैल्यू नहीं थी, उस समय स्वर्ण मुद्राएं चला करती थी। तो उसने कहा कि छह हजार स्वर्ण मुद्राओं की छह बातें हैं। तो राजा ने सोचा कि भाई संत है, कोई विशेष बात अवश्य रही होगी तब जाके ये मेरे से इतनी बड़ी बात कह रहा है। राजा धर्मनिष्ठ था, सत्यवादी था। उसने उस संत से छह हजार रुपया देकर वे छह बातें खरीद ली। वो छह बातें कौन सी हैं? पहली बात है, पहली बात है अपने मन की बात किसी को नहीं बतानी चाहिए। मैं क्या करना चाह रहा हूं, मैं क्या बनना चाह रहा हूं, क्या मेरी इच्छा है, क्या मैं बिजनेस करना चाह रहा हूं, किस तरह मैं पैसा कमाना चाह रहा हूं, अपनी मन की बात किसी और को ना बताएं।
अपने दुखड़े किसी और को ना सुनाएं, लोग आपकी मजबूरी का फायदा उठाएंगे। आप जैसे ही अपने मन की बात दूसरों को बताएंगे, बस आप वहीं पर डाउट हो जाएंगे। अपने मन की बात अपने तक सीमित रखें। वाकई ये करोड़ रुपए की से ऊपर की बात है, आज के जीवन में बहुत बड़ी चीज है। और दूसरी बात होती है, दूसरी बात होती है अपनी अतीत की गलतियां। हमने जो गलतियां की हैं उन गलतियों को भी दूसरों को नहीं बताना चाहिए। यदि हम उन गलतियों को प्रत्यक्ष सबके सामने उजागर करते चले जाएंगे तो हमें लोग हीन भावना से देखेंगे। और अपनी रणनीतियों के बारे में भी किसी को नहीं बताना चाहिए। रणनीति कैसी कि मैं क्या करना चाहता हूं, मैं किस कार्य के उद्देश्य से किस कार्य को कर रहा हूं, क्या मुझे इससे प्राप्त होगा, अपने मन में आपके मन में क्या चल रहा है, आप क्या बनाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, अपनी रणनीति के बारे में किसी को ना बताएं। और तीसरी बात होती, तीसरी बात होती है अपने घर की बातें बाहर कभी नहीं बतानी चाहिए। अपने घर की बातें बाहर कभी किसी को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि यदि आप अपनी बातें बाहर किसी को बताएंगे तो आपके घर में हंड्रेड वन परसेंट झगड़ा होगा। घर में माता पिता आपके साथ किस प्रकार रह रहे हैं, किस प्रकार आप उनसे पेश आ रहे हैं, किस प्रकार आप उनके साथ जीवन व्यतीत कर रहे हैं, ये सभी बातें आपको बाहर नहीं बतानी चाहिए। यदि आप बाहर बताएंगे तो आपके माँ बापों का भी अपमान होगा, आपका अपमान होगा। घर में जो लड़ाई झगड़ा है उसे घर तक सीमित रखें, बाहर किसी को नहीं बताना चाहिए। इसी चीज का बाहर के दूसरे व्यक्ति फायदा उठा लेते हैं, इसी चीज को बस समझ जाते हैं कि इनमें आपस में फूट पड़ी हुई है, इस चीज का वो पूर्ण रूप से फायदा उठा लेते हैं। और चौथी बात होती है, चौथी बात होती है कि अपनी आमदनी किसी को नहीं बतानी चाहिए। आमदनी आपकी कमाई, आपकी कमाई कितनी है, आपकी आमदनी कितनी है, ये बात किसी को नहीं बतानी चाहिए। क्योंकि यदि आप अपनी आमदनी दूसरों को बताएंगे तो जिस दिन दूसरे व्यक्ति को, आपके साथी या किसी रिश्तेदार को पैसे की आवश्यकता पड़ेगी तो वह तुरंत आपसे पैसे लेने से चूकेगा नहीं, तुरंत आपके पास आकर खड़ा हो जाएगा कि मुझे इतने पैसे आवश्यकता है, आप मुझे दे दीजिए। अब वह आपको वापस दे ना दे वो अलग बात है, लेकिन समय पड़ने पर तुरंत आपके पास आ जाएगा, क्योंकि उसे ये बात पता है कि आपके पास प्रति महीने इतने पैसे आते हैं, प्रति महीने आपके पास इतनी तनख्वाह आपकी आती है। तो कभी भी अपनी आमदनी किसी को ना बताएं, खासकर अपनी पत्नी को भी ना बताएं कि मेरी पूर्ण आमदनी इतनी है, क्योंकि अगर वहां भी बताओगे तो भी आप फंस जाओगे। अपने सुरक्षा के हेतु, अपने जिम्मेदारी को समझते हुए कुछ पैसा आपको अतीत के लिए बचा कर रखना चाहिए। और पांचवी बात होती है, इसको भी ध्यान से समझ ले। पांचवी बात यह है अपनी कमजोरी, मेरे अंदर क्या कमजोरी है, मैं कहां पर आकर डूब जाता हूं, मेरे अंदर क्या कमी है जिसके आगे मैं झुक जाता हूं, अपनी कमजोरी प्लस अपनी शक्ति किसी को नहीं बतानी चाहिए। यदि आप अपनी कमजोरी बता देंगे कि मैं इस स्थिति में आकर झुक जाता हूं, मेरे अंदर यह कमी है, मैं इस कमी के आगे झुक जाता हूं, या मेरे अंदर अमुक शक्ति है, इस शक्ति के माध्यम से मैं ये कार्य कर सकता हूं, इन दो चीजों को कभी नहीं बताना चाहिए। यदि आप ये दो चीजें आप दूसरों को बता देंगे, अपनी कमजोरी और अपनी शक्ति, तो शत्रु आपके ऊपर समय देखकर आपके ऊपर प्रहार कर सकता है, आपकी कमजोरी का फायदा उठा सकता है, आपकी शक्ति का गलत प्रयोग कर सकता है। तो अपनी शक्ति और कमजोरी को कभी ना बताएं। और छठी बात है, आपने जो दान कर रहे हैं, आप जो दान दे रहे हैं, वह दान किसी को नहीं बताना चाहिए। आपने जो दान किया, आपने जो बाएं हाथ से दान किया, वह दाएं हाथ को पता नहीं चलना चाहिए। जो दाएं हाथ से किया वह बाएं हाथ को पता नहीं चलना चाहिए। यानी कि आपने जो दान किया उसे गुप्त रखना चाहिए। जो लोग दान कर ढंडोरा पीटते हैं, दिखाते हैं कि मैंने अमुक भंडारा करा रहा हूं, मैं अमुक कार्य करा रहा हूं, मैंने मंदिर पे ये कार्य करा दिया, मैंने वो कार्य करा दिया, वो सिर्फ नाम तक ही सीमित रहते हैं, उसका कोई फायदा नहीं होता। दान करें तो गुप्त दान करें, उसको ढंडेरा ना पीटे। तो इस प्रकार उन संत ने राजा को छह बातें बताई और छह हजार स्वर्ण मुद्रा लेकर राजा को आशीर्वाद देकर वहां से विदा किया। तो उन राजा की को मिली बातों का ज्ञान मैंने आपको भी बताया। आपके जीवन में घटने वाली घटनाएं हैं, इनको समझें और इनको समझकर अपने जीवन को व्यतीत करें। और यदि यह कथा आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक, क्लिक कर दें, ताकि आपके पास जितनी भी वीडियो हैं निरंतर आपके पास जाती रहें। सभी भक्तों को जय श्री राम।